अब देखो मैं डायगोनल की बात कर रहा हूँ, क्यूब के डायगोनल की, ठीक है ना, क्योंकि आपको ए और आर का रिलेशन चाहिए। मान लो आपको ए और आर का रिलेशन चाहिए, ए और आर का आपको कहाँ से मिलेगा ए और आर का रिलेशन? मैं वापस से बता रहा हूँ, अगर आपको ए एंड आर का रिलेशन चाहिए, relation between A and R, तो वो कहाँ से मिलेगा? जहाँ पे एटम क्या कर रहे हैं बोलो, टच कर रहे हैं। तो आप मुझे बताओ बॉडी सेंटर में ये दो एटम एक दूसरे से टच करते हैं क्या साइड वाले? तो आपका आंसर है नहीं। तो ये बात सबको क्लियर है, क्योंकि मैं यहाँ अगर एटम टच नहीं कर सकते तो मैं इसको A is equal to two R नहीं लिख सकता। समझ में आया सबको? इसको मैं लिख ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे एटम टच नहीं कर रहे। लेकिन हमें इतना पता है सर, डायगोनल के जो है ना, डायगोनल के जो एटम है ना, यहाँ से यहाँ तक डायगोनल है, मान लो क्यूब का डायगोनल है, तो डायगोनल के जो एटम है ना सर, एक दूसरे को टच कर रहे हैं इस तरह से। तो कितना आएगा जल्दी बताओ। क्यूब निकालता हूँ, रुक जाओ, सर्कल निकालता हूँ मैं, वन टू थ्री, मान लो ये डायगोनल है, डायगोनल, ठीक है ना, क्यूब का डायगोनल है, this is diagonal of cube. अब आप खुद से बताओ मुझे कि कितने आर आएँगे। मान लो अब क्यूब के डायगोनल की लेंथ, यहाँ से मान लो ये क्यूब है, ये यहाँ से तो यहाँ तक, मुझे बताओ क्यूब के डायगोनल की लेंथ क्या होती है, बताओ जल्दी से। तो होगा आपका ए रूट थ्री। आया समझ में? क्यूब के डायगोनल की लेंथ होती है ए रूट थ्री, ठीक है ना, ये पढ़ा ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं। अब कितने आर आएंगे तो आप बोलोगे सर देखो one R, two R, three R और फोर आर आएगा, ठीक है ना। तो A root three is equal to कितना आर आएगा, फोर आर. तो ए कितना आ जाएगा आपका, ए आ जाएगा बोलो भाई फोर बाय रूट थ्री, बोलो four by root three R. तो ये रिलेशन सबको समझ में आया बॉडी सेंटर के लिए, जल्दी बताओ। A is equal to four by root three R, ठीक है, सबको क्लियर है अच्छे से। चलो आगे बढ़ते, बोले तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, देखो सबसे पहली बात, अब दूसरी बात, बॉडी सेंटर जो है ना हमारा, बॉडी सेंटर यूनिट सेल, आप बताओ इसमें आपको नंबर ऑफ एटम पूछ सकते हैं, तो कैसे निकालोगे? तो सर एक तो बॉडी सेंटर पे होगा, मतलब सेंटर में होगा, बाकी के होंगे सर कॉर्नर पे। तो आप बोलोगे सर जी बहुत आसान है, देखो कैसे निकालेंगे, तो मुझे बताओ जेड कैसे निकालते, तो शेयरिंग से निकालेंगे। तो आप बोलोगे सर जी जो कॉर्नर वाले एटम है ना वो कितने जगह पे शेयर है, वन बाई एट, तो ऐसे कितने बोलो एट है, तो मैं लिख सकता हूँ Z is equal to one by eight into eight plus body centre को एक एटम है तो प्लस वन, तो कितना आ गया जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कितना आ गया। सो वन प्लस वन बोले तो कितना टू, तो नंबर ऑफ एटम्स कितने बोलाओ, बॉडी सेंटर क्यूबिक में नंबर ऑफ एटम कितने, तो आप बोलोगे सर जेड आपका आएगा दो। क्लियर है सबको, बताओ जल्दी से, बहुत अच्छे से क्लियर है। अब आगे आपको पता है, देखो अब पैकिंग एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे सर जी, तो आप बोलोगे सर पैकिंग एफिशिएंसी होती है सर Z into four by three pi r cube divided by A cube is equal into one zero zero. A cube क्या आ जाएगा आपका, जल्दी बताओ। यहाँ जेड की जगह पे मैं ले लेता हूँ दो, two into four by three pi r cube divided by A cube की जगह पे मैं लिख सकता हूँ फोर बाय रूट थ्री, ठीक है ना, four by root three R, मतलब इसका टोटल क्यूब आ जाएगा आपका, ठीक है ना, four by root three R का cube into one zero zero. जब आप इसको सॉल्व करोगे ना, ये पता है आर क्यूब से आर क्यूब कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। आप जब इसको सॉल्व करोगे तो पैकिंग एफिशिएंसी आपकी कितनी आ जाएगी, जल्दी बताओ, 68%। समझ में आया सबको? जल्दी बताओ पैकिंग एफिशिएंसी कितनी आई, 68% आई। अब दूसरी बात, अब बहुत अच्छे से सुनो, यहाँ तक की बातें सबको क्लियर है, मैसेज करके बताओ हाँ या ना। पहले बताओ यहाँ तक की बातें सबको क्लियर है, जल्दी बता दो। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा, देखो बॉडी सेंटर के बारे में, बॉडी सेंटर क्यूबिक के बारे में, बॉडी सेंटर क्यूबिक के बारे में सबसे पहली बात ए इज इक्वल टू क्या होता है, फोर बाय, या फिर ऐसे लिख सकते हो A root three is equal to four R. दूसरी चीज हमने पढ़ी जेड होता है दो। तीसरी चीज हमने पढ़ी पैकिंग एफिशिएंसी कितनी होती है, बता दो जल्दी, 68% पैकिंग एफिशिएंसी। पैकिंग फ्रैक्शन कितना होता है 0.68 और वाइड कितना होता है 32%। ये पढ़ा हमने परसेंटेज वाइड वगैरह। चलो यहाँ तक की बातें क्लियर है। अब आपको पूछेंगे कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ एटम, तो मुझे बताओ, आप खुद से बताओ, बीसीसी में, बीसीसी में देखो बहुत अच्छे से सुनो, जो सेंटर वाला एटम है वो कितने एटम को टच कर रहा है, तो आप बोलोगे सर नीचे की तरफ चार एटम और ऊपर की तरफ चार एटम को टच कर रहा है। तो बताओ इस एटम का बॉडी सेंटर वाले एटम का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, बोलो। बॉडी सेंटर वाले एटम का कोऑर्डिनेशन नंबर आपका आ जाएगा एट। मैसेज करो क्लियर है सबको, यहाँ तक की बात है सबको क्लियर है, मैसेज करो हाँ या ना, मैसेज करो हाँ या ना। लेकिन क्वेश्चन आता है कि सर कॉर्नर वाले एटम का क्या फिर, क्वेश्चन क्या आता है जल्दी बताओ कि सर कॉर्नर वाले एटम का क्या फिर, सही है ना। तो देखो मैं आप बता देता हूँ आप सबको क्या रियलिटी है और क्या हमें देखना चाहिए। सुनो अच्छे से, मुझे क्या बताना है आपको। इस डायग्राम से हम हर एक यूनिट सेल को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो अच्छे से इस डायग्राम को देखो, ठीक है ना, इस डायग्राम को अच्छे से देखो, ट्राई टू अंडरस्टूड कि मैं क्या बताना चाहता हूँ आपको। देखो अब मैं इनको रुक जाओ रुक जाओ, मैं बता रहा हूँ आपका सारे मतलब जितने भी आप बोल रहे हो ना, क्या सही क्या गलत आपको एक मिनट में पता चल जाएगा, बस थोड़ा सा रुक जाओ। और ये ब्लू वाला, ब्लू वाले को ब्लू वाले से जोड़ दो कुछ इस तरह से और कुछ इस तरह से। देखो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है लेकिन कोई बात नहीं भाई, इजी है सारी चीजें, जोड़ दो। कितने आसानी से बना लेता हूँ ना मैं आपको भी। देखो हमेशा याद रखो किस तरह से मैं हर एक चीज को कितने आसानी से बना रहा हूँ, तो ये सब प्रैक्टिस से आता है, इतना आसान थोड़ी ना होता है, है ना। अब मुझे बताओ बॉडी सेंटर है बोले तो सर देखो, सर देखो बहुत अच्छे से सुनना, ये देखो इस यूनिट सेल को देखो, ये ये वाली, इसका बॉडी सेंटर ले लेता हूं मैं, आगे वाली को देखो, हाँ, पीछे वाली को नहीं, आगे वाली को। ये वाला एटम इस वाले कॉर्नर को टच कर, अब ये वाला कॉर्नर देखो, ये वाला कॉर्नर, ये ये कॉर्नर है ना, देखो ये वाला जो एटम है कॉर्नर वाला एटम है बच्चों, हाँ या नहीं जल्दी बताओ, मैसेज करके बताओ।